Welcome to INEXT exam. आज है 5 October 2022 और 5 October 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व पशु दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 4 October को विश्व पशु दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। दुनिया भर में जानवरों के कल्याण मानकों में सुधार के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 4 October को विश्व पशु दिवस मनाया जाता है। अब ये इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो अभी 1 October को अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस, राष्ट्रीय स्वैच्छिक रक्तदान दिवस, विश्व शाकाहारी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस मनाया गया। 2 October को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया गया। स्वच्छ भारत दिवस भी 2 October को मनाया गया। अच्छा, 3 October को विश्व पर्यावास दिवस मनाया गया। तो October में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं। स्वच्छ भारत दिवस ये 2 October को मनाया गया। आपको नीचे कमेंट बॉक्स में एक क्वेश्चन का आंसर बताना है। अभी सबसे स्वच्छ राज्य कौन सा डिक्लेयर किया गया है? स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में सबसे स्वच्छ शहर इंदौर डिक्लेयर किया गया। आपको बताना है कि सबसे स्वच्छ राज्य कौन सा डिक्लेयर किया गया। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के उप मुख्यमंत्री ने वंदे मातरम पहल शुरू की है? तो अभी महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री ने वंदे मातरम पहल शुरू की। अब महाराष्ट्र में जितने भी गवर्नमेंट ऑफिस हैं उनमें कॉल पर हेलो नहीं बोलना है, वंदे मातरम बोलना है। ये वहां के उप मुख्यमंत्री ने नई पहल शुरू की है। अब महाराष्ट्र, तो ये है मैप में महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की कैपिटल क्या है? मुंबई। महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर कौन है? एकनाथ शिंदे। और डिप्टी चीफ मिनिस्टर यानी कि उप मुख्यमंत्री कौन है? देवेंद्र फडणवीस। इन्होंने ही ये वंदे मातरम पहल शुरू की। महाराष्ट्र के गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। अभी महाराष्ट्र सरकार नीति आयोग जैसी एक संस्था की स्थापना करेगी। संपत्ति पूंजीकरण को डिजिटाइज करने वाला पहला राज्य महाराष्ट्र बना।
मारबत उत्सव ये नागपुर में मनाया गया। देश की पहली electric double decker AC bus Mumbai में शुरू हुई। महाराष्ट्र सरकार ने दही हांडी को खेल का दर्जा देने की घोषणा की। भारत ने नागपुर में सबसे लंबा डबल डेकर फ्लाईओवर बनाने का रिकॉर्ड बनाया है। इतना आप महाराष्ट्र के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने गेल के अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला है? तो गेल के अध्यक्ष के रूप में अभी संदीप कुमार गुप्ता ने पदभार संभाला। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये हैं संदीप कुमार गुप्ता और यही अब गेल के नए अध्यक्ष बन गए हैं। अच्छा, कल ही मैंने आपको बताया है अमेरिकन चैम्बर ऑफ कॉमर्स के नए अध्यक्ष ललित भसीन चुने गए। राजेंद्र कुमार को एएसआईसी का महानिदेशक नियुक्त किया गया। स्टेसफिन ने स्वतंत्र निदेशक विजय जसुजा को बनाया है। अच्छा, एनपीसीआई के एमडी एंड सीईओ के रूप में दिलीप असवे को नियुक्त किया गया और राष्ट्रीय सुशासन केंद्र के नए महानिदेशक के रूप में भारत लाल को नामित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सोलर रूफ टॉप प्रोजेक्ट शुरू करने का निर्णय लिया? तो अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने सोलर रूफ टॉप प्रोजेक्ट शुरू करने का निर्णय लिया, यानी कि इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है, या टाइपिंग मिस्टेक है या मध्य प्रदेश है, एमपी। तो अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने सोलर रूफ टॉप प्रोजेक्ट शुरू करने का निर्णय लिया है। अब ये क्या है solar roof top project? Uttar Pradesh में अब गवर्नमेंट ऑफिस की छत पर सोलर पैनल लगाए जाएँगे, ये है सोलर रूफ टॉप प्रोजेक्ट। अब उत्तर प्रदेश, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अभी उत्तर प्रदेश को आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 मिला। उत्तर प्रदेश सरकार मातृभूमि योजना पोर्टल लॉन्च करेगी। उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर को पहली एससीओ पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी घोषित किया गया। फास्ट ट्रैक कोर्ट में पेंडिंग केसेस के मामले में उत्तर प्रदेश टॉप पर रहा है। भारत का पहला नाइट सफारी और जैव विविधता पार्क अभी लखनऊ में बनाया जाएगा। अच्छा, जैसे दिल्ली में एनसीआर है, नेशनल कैपिटल रीजन, उसी तरह लखनऊ के आसपास के रीजन को स्टेट कैपिटल रीजन के रूप में डेवलप किया जाएगा, यानी कि एससीआर बनेगा। अच्छा, उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने प्रधानमंत्री उत्कृष्टता पुरस्कारों के लिए पोर्टल लॉन्च किया? तो केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने अभी प्रधानमंत्री उत्कृष्टता पुरस्कारों के लिए पोर्टल लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। प्रेजेंट टाइम पे हमारे पृथ्वी विज्ञान मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह। इन्होंने अभी प्रधानमंत्री उत्कृष्टता पुरस्कारों के लिए पोर्टल लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत निर्वाचन आयोग ने किसे अपना नेशनल आइकॉन घोषित किया है? तो पंकज त्रिपाठी को अभी भारत निर्वाचन आयोग ने अपना नेशनल आइकॉन घोषित किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अच्छा, पंकज त्रिपाठी को नेशनल आइकन क्यों घोषित किया गया है? देश भर के मतदाताओं को जागरूक करने के लिए और मतदाताओं में उनके वोट की क्या वैल्यू है ये अवेयरनेस पैदा करने के लिए भारत निर्वाचन आयोग ने पंकज त्रिपाठी को नेशनल आइकन घोषित किया है। अच्छा, बात भारत निर्वाचन आयोग की है तो प्रेजेंट टाइम पे हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है? प्रेजेंट टाइम पे हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं राजीव कुमार। यहां से एक क्वेश्चन और बन जाता है, ये कौन से नंबर के चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं? तो ये 25वें नंबर के चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एसबीआई ने भारत के कितने राज्यों में ग्राम सेवा कार्यक्रम शुरू किया है? तो अभी एसबीआई ने एसबीआई फाउंडेशन के तहत भारत के छह राज्यों में ग्राम सेवा कार्यक्रम शुरू किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब ये छह राज्य कौन से हैं? हरियाणा, गुजरात, महाराष्ट्र, पंजाब, तमिलनाडु और वेस्ट बंगाल। गांधी जयंती के अवसर पर ये एसबीआई फाउंडेशन ने ग्राम सेवा कार्यक्रम शुरू किया। इसके तहत क्या होगा? एसबीआई फाउंडेशन देश भर में तीस दूर दराज के गांव को गोद लेगा। अब एसबीआई, तो एसबीआई की स्थापना कब हुई? 1955 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? मुंबई में। और एसबीआई के प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? दिनेश कुमार खारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने टाटा टेक्नोलॉजीज के साथ समझौता किया है? तो अभी छत्तीसगढ़ सरकार ने टाटा टेक्नोलॉजीज के साथ समझौता किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। तकनीकी शिक्षण संस्थानों को तकनीकी हब के रूप में विकसित करने के लिए अभी छत्तीसगढ़ सरकार ने टाटा टेक्नोलॉजी के साथ समझौता किया है। अब छत्तीसगढ़, तो ये है मैप में छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ की कैपिटल क्या है? रायपुर। अच्छा, एक शहर है रायपुर और एक शहर है नया रायपुर। जो नया रायपुर शहर है उसका नाम बदल के अटल नगर किया गया है। छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर कौन है? भूपेश बघेल। और छत्तीसगढ़ की गवर्नर कौन है? अनुसुईया उइके। अच्छा, अभी छत्तीसगढ़ सरकार ने अनुसूचित क्षेत्रों में पंचायत अधिकारों के विस्तार को लागू किया। सीएफआर अधिकारों को मान्यता देने वाला दूसरा राज्य छत्तीसगढ़ बना। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री मितान योजना शुरू की। छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा कौशल्या मातृत्व योजना शुरू की गई। प्रत्येक जिले में महिला सुरक्षा सेल स्थापित करने की घोषणा छत्तीसगढ़ ने की।
दाई दीदी मोबाइल क्लिनिक ये छत्तीसगढ़ में शुरू हुए और कौशल्या मातृत्व योजना ये भी छत्तीसगढ़ में शुरू हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने fit India freedom run 3.0 का शुभारंभ किया है? तो प्रेजेंट टाइम पे हमारे केंद्रीय युवा मामलों के और खेल मंत्री हैं अनुराग ठाकुर। इन्होंने अभी fit India freedom run 3.0 का शुभारंभ किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कोरियाई ओपन टेनिस में पुरुष एकल खिताब किसने जीता है? तो जापान के टेनिस खिलाड़ी हैं योशिहितो निशियोका। इन्होंने अभी कोरियाई ओपन टेनिस में पुरुष एकल खिताब जीता। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं जापान के टेनिस प्लेयर योशिहितो निशियोका। इन्होंने ही कोरियाई ओपन टेनिस में पुरुष एकल खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूएनसीटीएडी ने भारत की आर्थिक वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया? तो अभी यूएनसीटीएडी ने भारत की आर्थिक वृद्धि दर 5.7 परसेंट रहने का अनुमान लगाया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। पहले 8.2 परसेंट रहने का अनुमान लगाया था, जिसे अब घटाकर 5.7 परसेंट कर दिया है। अब यूएनसीटीएडी यानी कि United Nation Conference of Trade and Development, इसका स्थापना कब हुई थी? 1964 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जेनेवा में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सेक्रेटरी जनरल कौन है? रेबेका ग्रिन्सपैन। कौन है? रेबेका ग्रिन्सपैन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे बत्तीसवें बिहारी पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो एक लेखक हैं माधव हाड़ा, इनको बत्तीसवें बिहारी पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं माधव हाड़ा। इनकी एक पुस्तक है पचरंग चोला पहर सखीरी। इस पुस्तक के लिए इनको बत्तीसवें बिहारी पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। तो इनका नाम आप याद रखिए, माधव हाड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसकी पुस्तक जीते जी इलाहाबाद को वैली ऑफ बर्ड्स पुरस्कार मिला है? तो ममता कालिया की बुक है जीते जी इलाहाबाद, इस पुस्तक के लिए इनको वैली ऑफ बर्ड्स पुरस्कार मिला। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वर्ष 2022 का भौतिकी का नोबेल पुरस्कार कैसे दिया गया? तो अभी एलन एस्पेक्ट, एंटोन जिलिंगर और जॉन एफ क्लॉसजर, इन तीनों को 2022 का भौतिकी का नोबेल पुरस्कार दिया गया। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है, उपयुक्त सभी।
आप इमेज में देख लीजिए, ये हैं एलन एस्पेक्ट, एंटोन जिलिंगर और जॉन एफ क्लॉजर। इनको क्वांटम मैकेनिक्स के क्षेत्र में इनके कार्य के लिए 2022 का फिजिक्स का नोबेल प्राइज दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे कनाडा में ग्लोबल इंडिया अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो अभी अनिल अग्रवाल को कनाडा में ग्लोबल इंडिया अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। वेदांता के संस्थापक हैं अनिल अग्रवाल, इनको अभी कनाडा में ग्लोबल इंडिया अवार्ड से सम्मानित किया गया। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा पोषण उत्सव का आयोजन कहाँ किया गया है? तो अभी नई दिल्ली में कर्तव्य पथ पर महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा पोषण उत्सव का आयोजन किया गया। यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में देश का सबसे स्वच्छ राज्य किसे घोषित किया गया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर Indresh आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.